Exams Hub के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। UPSC ने Central Armed Police Forces Assistant Commandant Examination 2020 को लेकर एक बहुत बड़ा फैसला लिया है। इसका असर क्या होगा और इसमें छिपे संदेश को उजागर करने का प्रयास हम इस वीडियो में करेंगे। अगर अब तक आपने हमारे YouTube channel Exams Hub को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ होती है ज्ञान की बातें, आपकी एग्जाम की बातें सटीकता के साथ। अगर आप अभी UPSC के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो आप स्क्रीन पर दिख रहे होम पेज पर ही लैंड करोगे। इस स्क्रीन के सबसे नीचे पीले रंग में आपको एक छोटा सा संदेश दिखाई दे रहा होगा, जिसे मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। CAPF ACs exam 2020 scheduled to be notified on 22nd April 2020 stands deferred till further notice। अर्थात CAPF AC exam 2020 की जो नोटिफिकेशन 22 अप्रैल को आने वाली थी, उसे UPSC ने अगले आदेश तक टाल दिया है। UPSC के 2020 के कैलेंडर के अनुसार Central Armed Police Force Assistant Commandant Examination 2020 का नोटिफिकेशन 22 अप्रैल को आना था। इस परीक्षा का फॉर्म 12 मई तक आप भर सकते थे, जबकि UPSC 9 अगस्त 2020 को इस परीक्षा को करवाने वाला था। लेकिन UPSC के इस फैसले के बाद यह कहना सही होगा कि कोरोना के कारण एक और परीक्षा का टलना लगभग तय हो चुका है। अब बस ऑफिशियल अनाउंसमेंट का इंतजार है। मैंने वीडियो के शुरुआत में ही कहा था कि हम इसमें छिपे संदेश को उजागर करने का प्रयास करेंगे। UPSC Civil Services Prelims 2020 को लेकर 3 मई को अपना रुख साफ करने वाला है, लेकिन अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि यह परीक्षा भी टाल दी जाएगी। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इसकी वजह को समझिए। UPSC नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरह कोई साधारण संस्था नहीं है, यह एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। अगर इसने किसी एग्जाम को टाला है तो इसके पीछे के कारण को हमें समझना होगा, और वह कारण है कोरोना। क्या कोरोना पर हमने लगाम लगा लिया? जवाब है नहीं। जब तक इस महामारी पर हम पूरी तरह से जीत हासिल नहीं कर लेते, देश में lockdown का खत्म होना मुश्किल है। ऐसे में 31 मई को प्रस्तावित सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स 2020 की परीक्षा का टलना लगभग तय है और 3 मई को कुछ ऐसी ही खबर की मैं उम्मीद कर रहा हूं।